जब से Sajid Khan की बिग बॉस 16 में एंट्री हुई है, तब से लोगों का गुस्सा सातवें आसमान पर है। मीटू के आरोपी Sajid Khan को बिग बॉस में बुलाए जाने का खूब विरोध हो रहा है। शर्लिन चोपड़ा से लेकर रानी चटर्जी, कनिष्का सोनी और मंदाना करीमी ने भी विरोध जताया और Sajid Khan को बिग बॉस 16 से बाहर निकलवाने की मांग की। अब इसी बीच Ahana कुमरा ने भी Sajid Khan को लेकर चौंकाने वाले खुलासे कर दिए। Ahana कुमरा ने बताया था कि साजिद ने उनसे पूछा था कि क्या वो 100 करोड़ रुपए के बदले कुत्ते के साथ इंटरकोर्स करेंगी। Ahana कुमरा के इस खुलासे ने हर किसी के होश उड़ा दिए थे। किसी को भी यकीन नहीं हो पा रहा था कि Sajid Khan इस तरह की घटिया हरकत कर सकते हैं। Ahana कुमरा ने साल 2018 में मीटू मूवमेंट के दौरान खुलासा किया था कि Sajid Khan ने किस तरह एक ऑडिशन के लिए अपने घर बुलाया था और वहां पर क्या हरकत की थी। Ahana कुमरा के मुताबिक उन्होंने Sajid Khan के बारे में तब काफ़ी कुछ सुना था, बावजूद इसके वो उनके घर गई थी। बाद में मीडिया को दिए इंटरव्यू में Ahana कुमरा ने बताया था कि साजिद ने उन्हें बिना छुए ही अपने बेहुदा सवालों से असहज कर दिया था। Ahana कुमरा ने कहा था, एक साल पहले मेरी Sajid Khan के साथ मीटिंग थी। ये जानते हुए भी कि वो बहुत घटिया आदमी है, उन्होंने मेरे साथ वैसा किया जैसा सलोनी चोपड़ा ने लिखा है। एकदम वही ड्रिल। आप साजिद के घर जाते हैं, वहाँ आपको साजिद के घुप अंधेरे वाले कमरे में ले जाया जाता है। साजिद आपको वही दिखाते हैं जो वो देख रहे होते हैं और आपको वही देखना होता है। Ahana कुमरा के मुताबिक जब उन्होंने Sajid Khan से पूछा कि वो बाहर क्यों नहीं बैठते, तो उन्होंने कहा कि बाहर उनकी माँ बैठी है, उन्हें परेशान करना ठीक नहीं है। Ahana ने कहा था, मैंने Sajid Khan को ये भी बताया कि मेरी माँ पुलिस अधिकारी है, ये सोचकर कि शायद वो मुझसे तमीज़ से पेश आए, लेकिन फिर भी उन्होंने मुझसे घटिया बातें की। उन्होंने मुझसे पूछा कि अगर मैं तुम्हें 100 करोड़ रुपए दूँ तो तुम कुत्ते के साथ इंटीमेट होगी। शायद वो मुझे बेवकूफ़ बने रहने का मैसेज दे रहे थे, मतलब मुझे अगर उनकी मेन स्ट्रीम फिल्मों में काम करना है तो उनकी हर बात माननी होगी, लेकिन उन्हें लग रहा था कि मैं बहुत ज़्यादा सोचती हूँ और बहुत ज़्यादा बोलती हूँ। Ahana कुमरा के मुताबिक एक बार Sajid Khan ने उन्हें मैसेज किया था कि वो बिकिनी में भी काफ़ी हॉट दिखती हैं। Ahana ने बताया कि इंडस्ट्री में कास्टिंग मैनेजर लड़कियों से बहुत बुरी तरह पेश आते हैं, वहीं डायरेक्टर अक्सर लड़कियों को हॉट कपड़ों में देखने की इच्छा जाहिर करते रहते हैं। तो दोस्तों, Sajid Khan को लेकर आपका क्या कहना है? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।